नमस्कार, Deshkal में आपका स्वागत है। मैं हूं मुकेश कुमार। दोस्तों, तेलंगाना विधानसभा के चुनाव अब बहुत ही दिलचस्प मोड़ पर पहुंच गए हैं। 28 नवंबर को वहां मतदान होना है, लेकिन दिलचस्पी एकदम से बढ़ गई है, चुनावी गर्मी एकदम से बढ़ गई है। उसकी वजह है Rahul Gandhi का वो बयान जिसमें उन्होंने कहा है मोदी के दो यार ओवैसी और KCR. इस बयान ने गजब का तूफान मचा दिया है और दोनों की तरफ से पलटवार भी हुए हैं। ओवैसी ने भी पलटवार किया है और मोदी ने भी पलटवार किया है। प्रधानमंत्री मोदी ने अपनी एक रैली में कहा कि KCR और कांग्रेस दरअसल दोनों एक ही हैं, जबकि ओवैसी साहब ने फरमाया कि Rahul Gandhi के दो यार हैं, दो प्यार हैं, बल्कि एक इटली है और दूसरे नरेंद्र मोदी हैं। तो ये दिलचस्प बात है कि Rahul Gandhi के बयान ने इतनी गर्मी पैदा कर दी और दोनों को रिएक्ट करने के लिए मजबूर कर दिया। देखिए, Rahul Gandhi का बयान इस लिहाज से बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसमें जो मैसेजिंग छिपी हुई है उसकी वजह से, क्योंकि वो मैसेज KCR को कटघरे में खड़ा कर देता है और उन मतदाताओं को जो बीजेपी को नापसंद करते हैं वो एकदम से पलटकर कांग्रेस की तरफ आ सकते हैं। इसी तरह से जो ओवैसी को नापसंद करते हैं वो भी कांग्रेस की तरफ से आ सकता है, आ सकते हैं। आप जानते ही हैं कि पिछले एक डेढ़ महीने में तेलंगाना की चुनावी हवा एकदम से पलट गई है। अगर आप कुछ महीने पीछे जाएं तब ऐसा लग रहा था कि कांग्रेस चुनाव में कहीं नहीं है और अगर बीआरएस <clears throat> को कोई टक्कर देगा तो वो बीजेपी पार्टी ही होगी और मोदी और बीजेपी ने इसकी तैयारी भी खूब कर रखी थी। वो इसी तरह से प्रोजेक्ट कर रहे थे कि कांग्रेस रेस में नहीं है और ये मुकाबला अब इन दोनों के बीच में होने जा रहा है। लेकिन आप देखिए धीरे धीरे कैसे हवा बदली और ख़ास तौर पर कर्नाटक के चुनाव में जो कांग्रेस ने गजब की जीत हासिल की उसका सीधा असर पड़ोसी राज्य तेलंगाना पर पड़ा और वहां भी मतदाता विकल्प के रूप में, बीआरएस के विकल्प के रूप में, KCR के विकल्प के रूप में कांग्रेस की तरफ देखने लगे। धीरे धीरे जिस तरह से मिजाज बदला है उसमें तमाम जो सर्वेक्षण आ रहे हैं या सट्टे बाजार को लें तो सब तरफ से खबरें ये आ रही हैं कि कांग्रेस ये चुनाव अब जीतने जा रही, यानी कहाँ वो पिछले आ, कुछ महीनों पहले सबसे फिसड्डी थी, फिर वो दूसरे नंबर पर आई और अब ये कहा जा रहा है कि वो चुनाव जीत रही है। ये एक बड़ा दिलचस्प मामला अब बन गया है। तो मैं बात कर रहा था Rahul Gandhi के उस बयान की जिसमें उन्होंने कहा था कि मोदी के दो यार ओवैसी और KCR. अब आप देखिए कि KCR पर हमेशा से ये आरोप लगते रहे हैं कि वो बीजेपी के प्रति सॉफ्ट है, यानी वो बीजेपी से तालमेल कर रही है, बीजेपी के साथ मिलकर अपनी सरकार बचाने की कोशिश कर रही है।
और कई बार संसद में वोटिंग के दौरान भी जो KCR की पार्टी रही है, उसका जो रवैया रहा है, उसने भी संदेह पैदा किए हैं। और बीच में KCR Modi जी से मिलने भी गए और कुछ इस तरह की अंडरस्टैंडिंग बनने की खबर आई कि मोदी जी चाहते हैं कि तेलंगाना में KCR बने रहें और वो केंद्र में उनकी सरकार को, उनकी पार्टी को सपोर्ट करते रहें। ओवैसी, आप जानते हैं कि ओवैसी की भूमिका हमेशा से संदिग्ध रही है। कहने को वो मुसलमानों के नुमाइंदे बनते हैं, लेकिन उन आम तौर पर यह देखा गया है कि वो जो कुछ भी करते हैं उससे बीजेपी को फ़ायदा होता है, कांग्रेस और दूसरी जो धर्मनिरपेक्ष पार्टियां हैं उनको नुकसान होता है। तो Rahul Gandhi ने एक तीर से दो शिकार किए। एक तो KCR को कटघरे में खड़ा कर दिया उनकी विचारधारा को लेकर, उनकी धर्मनिरपेक्षता को लेकर, और दूसरी तरफ से ओवैसी की जो थोड़ी बहुत विश्वसनीयता रही है उस पर भी हमला कर दिया। और तीसरी तरफ तीसरा निशाना भी था कि मोदी जी भी उनके साथ मिले हुए हैं। अब देखिए कि KCR पर भ्रष्टाचार के और वंशवाद के ज़बरदस्त आरोप लगते रहे हैं। उसमें अगर मोदी जी यानी मोदी की पार्टी भी भ्रष्टाचार के आरोप लगाती रही है KCR पर, और इस चुनाव में भी उसने और प्रधानमंत्री मोदी ने लगातार भ्रष्टाचार के आरोप लगाए हैं। लेकिन अगर Rahul Gandhi इन तीनों को जोड़ रहे हैं तो आप देखिए कि ओवैसी की इमेज राष्ट्रीय स्तर पर एक इस तरह की है कि वो थोड़ा सा सांप्रदायिक किस्म के नेता हैं, सांप्रदायिक राजनीति करते हैं। हालांकि ओवैसी के बयानों से कभी ऐसा नहीं लगा। ओवैसी जिस तरह की पॉलिटिक्स करते हैं उससे कभी ये संदेश नहीं गया कि वो किसी एक समुदाय को उकसा रहे हैं सांप्रदायिकता के लिए। <clears throat> वो एक संतुलन बनाकर चलने वाले नेता रहे हैं। इसके बावजूद चूंकि उनका हुलिया उस तरह का रहा है और लगातार वो एक ही समुदाय, एक ही संप्रदाय के साथ जुड़े रहे, उन्होंने अपना दायरा विस्तृत नहीं किया है, उन्हीं के बीच राजनीति करते रहे, इसलिए उनकी छवि उस तरह की बनी हुई है। अब अगर बीजेपी मोदी ओवैसी के साथ जुड़ते हुए दिखाई देते हैं और KCR के साथ जुड़ते हुए दिखाई देते हैं तो इसमें सीधा फायदा कांग्रेस को मिलना तय हो जाता है। और ऐसे समय में जब कांग्रेस को इस तरह के फायदे की ज़रूरत है जिसमें ये लगे कि वो KCR के मुख्य मुकाबले में वही हैं, बीजेपी नहीं है, तो जो बीजेपी को वोट जाने की संभावना बनती है, जो एंटी इनकम्बेंसी कहा जा रहा है कि ज़बरदस्त है तेलंगाना में बीआरएस के खिलाफ, KCR के खिलाफ, उसका फ़ायदा किसको मिलेगा? अगर बीजेपी भी वोटों का बंटवारा कर रही है और कहा जा रहा है कि करीब चालीस चालीस सीटें ऐसी हैं 119 सीटों में से जहां पर बीजेपी थोड़ा दमखम के साथ चुनाव लड़ रही है। लेकिन अगर Rahul Gandhi इस तरह से समीकरण बना देते हैं कि कांग्रेस बनाम मोदी, ओवैसी और KCR, तो इसके सीधा सीधा जो एंटी इनकम्बेंसी वोट हैं वो कांग्रेस के पास आ जाते हैं और वो सीधा जो थोड़ी बहुत कमी रह गई होगी उसकी भी भरपाई कर सकती है। तो Rahul Gandhi का ये मास्टर स्ट्रोक कहा जाना चाहिए एन चुनाव के पहले जो उन्होंने मारा है, <clears throat> और उसका सही मायनों में दोनों पार्टियों के पास, दोनों नेताओं, तीनों नेताओं के पास कोई जवाब नहीं है। मोदी ने जो कहा है कि KCR और कांग्रेस एक ही हैं, एक ही चरित्र है, वो मैसेज उस तरह से जाता हुआ नहीं दिख रहा है। और ओवैसी ने एक तुक मिलाने के लिए राहुल के प्यार की बात कर दी है, लेकिन उसका भी प्रभाव उस तरह से नहीं होने जा रहा है, क्योंकि सबसे बड़ी बात यह है कि KCR की जो छवि है वो संदिग्ध है, उनका राजनीतिक चरित्र संदिग्ध है, वो हर तरफ इधर उधर जोड़ तोड़ करते रहे हैं और कांग्रेस के खिलाफ तो रहे ही हैं, जबकि राष्ट्रीय स्तर पर कांग्रेस एक बड़े विकल्प के रूप में उभर रही है और इन पांच राज्यों के चुनाव में भी उसका दावा ज़्यादा मजबूत है किसी भी और पार्टी के मुकाबले। तो Rahul Gandhi, उनकी पार्टी कांग्रेस अब तेलंगाना में बाजी मारते हुए दिख रही है, बाजी उलटते हुए दिख रही है और उसके जो प्रतिद्वंद्वी हैं वो फंसे हुए नजर आ रहे हैं। उनके पास Rahul Gandhi और कांग्रेस के हमलों का ठीक ठीक जवाब नहीं है। और <clears throat> मैं समझता हूं कि ये जो मास्टर स्ट्रोक है उसने एक तरह से आ, कहना चाहिए KCR की किस्मत को बंद कर दिया है। अब <clears throat> उनके लिए संभावना बहुत कम रह गई है उलटफेर की। मोदी जी भी अब कोई खेल नहीं कर सकते हैं। तेलंगाना के चुनाव का बहुत महत्व है, हम सब जानते हैं, क्योंकि अगर तेलंगाना में कांग्रेस काबिज होती है तो पूरे दक्षिण भारत में एक तरह से बीजेपी का तो सफाया हो ही गया है कर्नाटक से जाने के बाद, तेलंगाना में जो उसकी उम्मीदें थीं उन पर भी पानी फिर जाएगा और पूरे दक्षिण भारत से बीजेपी का सफाया होता है। कांग्रेस की जड़ें और भी मजबूत होती हैं। कर्नाटक के बाद तेलंगाना में भी उनकी पार्टी की सरकार बन जाती है, तमिलनाडु में डीएमके के साथ है और चूंकि केरल में हालांकि कम्युनिस्ट पार्टी की सरकार है लेकिन वो विपक्ष की सरकार नहीं है, इंडिया गठबंधन के हिस्सेदारों की ही सरकार है। तो इस लिहाज से एक बड़ा एरिया कांग्रेस और इंडिया कवर कर लेता है। और उत्तर भारत में जैसे कि कहा जा रहा है कि मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में तो कांग्रेस का आना तय है और राजस्थान में मुकाबला कांटे का है, अगर वहाँ भी कुछ खेल हो गया तो ये एक बड़ी कांग्रेस के लिए बड़ी बूस्टर का काम करेगा। तो तेलंगाना में राहुल का मास्टर स्ट्रोक और उसके नतीजे अब हमें तीन दिसंबर को ही देखने को मिलेंगे, लेकिन आज लग रहा है कि इस मास्टर स्ट्रोक ने कमाल का खेल किया है। दोनों नेताओं को, बल्कि तीनों जो उनके सीधे प्रतिद्वंदी हैं, उनको हिला दिया है, हिला कर रख दिया है और ये मतदाताओं पर एक बड़ा असर कर सकता है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, धन्यवाद।